Hello students, welcome to my new video. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं solution class nine science revision assessment part two quiz अभ्यास। इसका वीक है सेवन, इक्कीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस। इसका हम सभी क्विज के यहाँ पर आंसर देखने वाले हैं, साथ ही में समझने वाले हैं। तो आपको वीडियो को एंड तक देखना है और ध्यान लगाकर समझना है और आपको सभी प्रश्नों का यहाँ पर आंसर बताऊंगा। चलिए अब हम वीडियो को यहाँ पर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो देखिए छात्रों, यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिखे, कॉलम देखिए इस प्रकार से बना है। देखिए एक तरफ आपको क्वेश्चन दिया है, ठीक है, एक तरफ आपको क्वेश्चन दिया है, उस क्वेश्चन से संबंधित यहाँ पर दूसरे कॉलम में आपको इमेज दी गई है, यानी कि चित्र दिए गए हैं। फिर यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन दिए गए और यहाँ पर आखिरी में देखिए आपको आंसर लिखना है। तो आइए हम शुरू करते हैं। तो देखिए छात्रों, यहाँ पर पहले क्वेश्चन आपको दिया गया है, यात्रा से लौटने के बाद विवेक जो है बीमार पड़ गया। उसके डॉक्टर ने कहा कि वह दूषित भोजन या पानी के सेवन के कारण बीमार हुआ है। विवेक इनमें से किस बीमारी से पीड़ित हो सकता है, है ना। देखिए इमेज नहीं दी गई है इसमें। देखिए खसरे बीमारी से पीड़ित हुआ है या फिर चेचक से पीड़ित हुआ है या फिर टीबी से हुआ है या फिर हैजा से हुआ है। तो देखिए छात्रों, दूषित भोजन या फिर पानी के सेवन से कौन सी बीमारी से बीमार होते हैं? हैजा बीमारी से, है ना। हैजा बीमारी से, हैजा बीमारी किसके कारण होती है? दूषित भोजन या फिर पानी का सेवन करने के कारण। जैसे कि हम कहीं शादी ब्याह में जा रहे हैं तो वहाँ पर कई सारे लोग जो है भोजन को दूषित कर देते हैं, है ना, गंदा गंदा खाना खाते हैं, उसके कारण हमें कौन सी बीमारी होती है? हैजा बीमारी होती है। तो इसका नंबर चार ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ पर आंसर में लिखेंगे हैजा, आप यहाँ पर आंसर में लिख देंगे। इसके बाद देखिए छात्रों, हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन हम यहाँ पर देखते हैं कि उत्तर उत्तल दर्पण विस्तृत क्षेत्र में फैली हुई वस्तुओं के प्रतिबिंब बना सकती है। यानी कि बहुत बड़ी जो है ना, बहुत बड़ी जो वस्तु है उसका भाई छोटा से छोटा प्रतिबिंब बना सकती है। इनमें से कौन सा विकल्प जो है उत्तल दर्पण के उपयोग की सही पहचान करता है, है ना। तो देखो बच्चों, पहला आपको दिया है वाहनों के पीछे देखने के लिए दर्पण में उपयोग किया जाता है। नंबर दो, दंत चिकित्सकों द्वारा दांत की जांच के लिए उपयोग किया जाता है। नंबर तीन, दंत चिकित्सकों द्वारा दांतों की जांच के लिए उपयोग किया जाता है। नंबर चार, डॉक्टरों द्वारा कान, नाक और गले की जांच के लिए उपयोग किया जाता है। तो देखिए अच्छा, जो उत्तल दर्पण है उसको उपयोग वाहनों के पीछे देखने के लिए दर्पण के रूप में किया जाता है, क्योंकि जो उत्तल दर्पण होता है, है ना, सभी वाहन जो होते हैं वाहनों के भी छोटे छोटे चित्र को प्रतिबिंब के रूप में बना देता है। तो उसका नंबर एक ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा। तो इसका नंबर एक ऑप्शन जो है वह यहाँ पर करेक्ट होगा, है ना। वाहनों के पीछे देखने के लिए उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है।
इसका देखिए देखिए बच्चों हम देखते हैं तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, 2007 में पेरू में एक खगोलीय पिंड गिरा और एक क्रेटर बन गया, वे खगोलीय वस्तु इनमें से क्या हो सकती है? नंबर एक उल्का, नंबर दो धूमकेतु, नंबर तीन क्षुद्रग्रह, नंबर चार उल्का पिंड। तो देखिए बच्चों वे जो वस्तु है वे क्या होगी? उल्का पिंड होगी, है ना। अब उल्का क्यों नहीं हो सकती बच्चों? क्योंकि देखिए जो उल्का होती है, उल्का को यदि हम अपने स्थान से देखें तो वे हमें गति करते हुए दिखाई देते हैं, है ना, एक स्थान से दूसरे स्थान तक वे जाते हैं, गति करते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन वे पृथ्वी पर नहीं गिरते। जबकि जो उल्का पिंड होते हैं वे पृथ्वी पर गिर जाते हैं और क्रेटर बन जाते हैं, है ना, बहुत बड़ा धमाका कर देते हैं। तो उसका नंबर जो चार ऑप्शन है वे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद देखिए बच्चों हम देखते हैं अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है, समीरा प्रकाश बल्ब तार दो बैटरी और एक स्विच के साथ एक खुले परिपथ को बनाना चाहती है। स्विच को दर्शाने के लिए उसे इन प्रतीकों में से किसका उपयोग करना चाहिए, है ना। नंबर एक, एक का, दो का, तीन का या फिर चार का। तो देखो बच्चों स्विच को दर्शाने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? नंबर एक का हम उपयोग करते हैं, तो उसका नंबर एक ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद एक छात्र हम देखते हैं अगला क्वेश्चन है, यदि आप पानी से भरा बीकर लेते हैं और उसमें नमक मिलाते हैं तो नमक जो है पूरी तरह से घुल जाता है और गायब हो जाता है। इस क्रियाविधि के द्वारा पदार्थ का इनमें से कौन सा गुण दर्शाया जाता है? देखिए, है ना, देखिए क्या कह रहा है, है ना, पानी से भरा बीकर लिया आपने, उसमें क्या मिलाया आपने? नमक मिला दिया। नमक में आपने, है ना, पानी से भरा बीकर है उसमें नमक मिला दिया तो जो नमक है पूरी तरह से उसमें घुल गया, हिलाने पर घुल गया और गायब हो गया। तो कौन सा गुण दर्शाते हैं? तो ये ये गुण द, तो देखिए बच्चों होता क्या है, जो नमक है, है ना, देखिए पानी के बीच में जो रिक्त स्थान होता है, पानी के बीच में जो रिक्त स्थान होता है उसमें जो नमक है वह मिल जाता है, जिसके कारण वह हमें दिखाई नहीं देता है और गायब हो जाता है। तो उसका मतलब क्या है कि जो पदार्थ होते हैं, पदार्थ के कणों के बीच में क्या होता है, रिक्त स्थान होता है। तो इसका नंबर एक ऑप्शन यहाँ पर कट हो जाएगा, क्योंकि जो नमक है, है ना, पानी के कण, पानी के जो कण होते हैं उसके बीच में रिक्त स्थान होता है, जिसके बीच में जो नमक है वह मिल जाता है, है ना, यानी कि पदार्थ के कणों के बीच में क्या होता है, इस रिक्त स्थान होता है। अगला क्वेश्चन हमें दिया है, सारणी एक कोशिका एक्स के भाग के कुछ विशेषता को सूचीबद्ध करती है, एक्स को किस रूप में पहचाना जा सकता है? मतलब कि हमें देखिए यहाँ पर विशेषता दी गई है कि पहला, यह छिद्रयुक्त होती है, यह बाहरी माध्यम से कोशिकाओं को अलग करती है। नंबर तीन, यह पदार्थों को कोशिका के अंदर और बाहर गति करने देती है। ये, ये जो, ये जो विशेषता है कौन दर्शाता है? नंबर एक केंद्रक दर्शाता है, नंबर दो कोशिका द्रव्य दर्शाता है, नंबर तीन केंद्रक झिल्ली दर्शाता है, फिर नंबर चार प्लाज्मा झिल्ली दर्शाता है। तो दे, तो देखिए बच्चों जो प्लाज्मा झिल्ली है वे इन तीनों विशेषताओं को दर्शाती है। तो इसका नंबर जो चार ऑप्शन है वे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद देखिए छात्रों, हम देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन कि नित्य पर्यावरण पर प्लास्टिक के हानिकारक प्रभाव के बारे में पढ़ रही है। वे प्लास्टिक के प्रभाव को कम करके पर्यावरण की मदद करने में अपनी भागीदारी करना चाहती है। इनमें से कौन सा विकल्प उसके लिए सहायक नहीं होगा, है ना? यानी कि वह प्लास्टिक, है ना, प्लास्टिक का कम से कम उपयोग करना चाहती है। नम, है ना, कौन सा जो विकल्प है, है ना, वे, है ना, उपाय साबित नहीं करेगा, है ना, सहायक नहीं होगा। नंबर एक, उसके लंच को स्टील या कांच के लंच बॉक्स में पैक करना, है ना। यदि वे अपने लंच को स्टील या फिर कांच के बॉक्स में पैक करके ले जाएगी तो प्लास्टिक का प्रभाव तो ऑब्वियसली कम होगा, तो ये तो बिल्कुल सही है। नंबर दो, खरीदारी के लिए जाते समय कपड़े के थैले को लेकर आना, है ना, कपड़े के थैले को लेकर आना, तो ये भी जो प्लास्टिक के कचरे है उसको कम करेगा। नंबर चार हम देखते हैं, पुराने प्लास्टिक बैग का पुनः उपयोग करना और नए लेने से इनकार करना। यदि वह पुराने प्लास्टिक का बैग का उपयोग करेगी तो होगा क्या कि, है ना, मतलब कि वह नया प्लास्टिक का बैग नहीं खरीदेगी, इससे क्या होगा, प्लास्टिक का कम उत्पादन होगा, इससे भी हमें, है ना, इससे भी जो प्लास्टिक है उसका पर्यावरण पर प्रभाव कम होगा। लेकिन जो नंबर तीन ऑप्शन दिख रहा है, कचरे में फेंकने से पहले प्लास्टिक को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटना, इससे कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है, सहायक नहीं होने वाला है। इससे जो प्लास्टिक है पुनः वहीं पर वापस आ जाएगा, तो उसका नंबर तीसरा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद छात्रों हम देखते हैं इनमें से कौन बल के प्रभाव को व्यक्त नहीं करता है, है ना। नंबर एक, किताब उठाना, देखिए किताब उठाने में हमें बल लगता है। देखिए नंबर तीसरा, किसी वाहन में ब्रेक लगाना, देखिए यदि हम किसी वाहन में ब्रेक लगाए तो हमें इसमें अपनी अंगुलियों हाथ से बल लगाना पड़ता है, इसमें बल का प्रभाव होता है। नंबर चार, कैरम बोर्ड पर स्ट्राइकर मारना, इसमें भी बल लगता है। लेकिन जो नंबर दूसरा ऑप्शन आपको दिख रहा है, लकड़ी का जलना, लकड़ी के जलने में हमारा कोई बल नहीं लगता है। लकड़ी के जलना क्या होता है, रासायनिक परिवर्तन होता है, तो उसका नंबर दूसरा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
डियर स्टूडेंट, स्टडी करते वक्त आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट आता है तो अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Filo ऐप लेकर आ चुका है एक ऐसा फीचर जिसके माध्यम से आप किसी भी क्वेश्चन का तुरंत सोल्यूशन पा सकते हैं। फिर चाहे वो क्वेश्चन आपके किसी भी क्लास का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, आपको उसका तुरंत सोल्यूशन मिलेगा। आपको कुछ नहीं करना है, आपका क्वेश्चन यदि ऑन पेपर है तो आप उसका फ़ोटो खींचकर नेक्स्ट पर कर दीजिए, और या फिर आप उस क्वेश्चन को टाइप करके भी नेक्स्ट पर क्लिक कर सकते हैं। आप सिंपली अपना यहाँ क्वेश्चन लिखिए, जो भी है। क्वेश्चन लिखने के बाद आप ये सब ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए। एक्सपर्ट्स तुरंत लाइव आकर विद इन सिक्सटी सेकेंड्स में आपका आंसर देंगे। जी सर नमस्ते, जो अपना इंटरनेट है उसका निर्माण किसने किया?
अमेरिका की एक संस्था थी वही मुझे मतलब पूरा नाम तो याद नहीं डीओडी करके थी 1969।
Thank you sir.
डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो जाइए और डाउनलोड कीजिए।
इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन हमें यहाँ पर दिया है, सेम ने एक पतले लंबे पाइप का उपयोग करके एक अंग तंत्र का एक वर्किंग मॉडल बनाया जो एक प्लास्टिक बैग से जुड़ा हुआ है। बैग एक लंबे पेंट के एक पेड़ से जुड़ा हुआ है। मॉडल का उपयोग करके अंग तंत्र के कार्य को प्रदर्शित करने के लिए सेम ने एक रोटी को टुकड़ों में कर लिया और कुछ पानी मिला दिया, जिसे उसने पाइप के माध्यम से आगे बढ़ाया, फिर उन्हें प्लास्टिक के थैले मिलाया और उसके बाद उन्हें पेंट के माध्यम से दबाया। सेम के मॉडल में प्लास्टिक बैग किस अंग को व्यक्त करता है, यानी कि जो प्लास्टिक बैग है कौन सा अंग को यहाँ पर दर्शाता है। तो देखो बच्चों क्या कह रहा है, है ना, यहाँ पर देखिए लाइन पढ़िए, रोटी को टुकड़ों में कर लिया और कुछ पानी मिलाया, यानी कि उसने कुछ भोजन लिया, भोजन को क्या करा उन्हें पाइप के माध्यम, पाइप हम किस किससे कह सकते हैं, हम इसे कह सकते हैं आहार नाल कह सकते हैं ना, आहार नाल के माध्यम से उसने भोजन को पचाया। तो बच्चों आहार नाल के माध्यम से जो भोजन है कहाँ पर जाता है, आहार नाल के माध्यम से भोजन जो है वह जाता है आमाशय, यानी कि पेट में जाता है। तो उसका नंबर दूसरा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, आमाशय। इसके बाद देखते हैं हम अगला क्वेश्चन, दसवां क्वेश्चन हमें दिया है यहाँ पर, टीना समान बल लगाकर तीन अलग अलग सतहों पर एक खिलौना कार को धक्का देती है और प्रत्येक धारा 10 सेकंड में तय की गई दूरी को नोट करती है। वह जानती है कि घर्षण के कारण जो है खिलौना कार की गति में परिवर्तन हुआ। यहाँ पर किस कारक ने घर्षण बल में परिवर्तन किया? देखिए कि कहीं उन्होंने खिलौना कार को यदि उसने लकड़ी की सतह पर धक्का मारी तो उसने कितनी दूरी तय करी, उसने दूरी तय करी बासठ, यानी कि लकड़ी की सतह पर वे बहुत अच्छी चल रही है, है ना, सामान्य चल रही है। कांच में क्या होती है, फिसलन होती है, तो कांच में क्या उनने धक्का दी तो कितने चली वे, 104 सेंटीमीटर चली। और दरी यानी कि जब उसने है ना दरी पर कथड़ी पर क्या करी धक्का दी तो कितनी चली वे, 48 सेंटीमीटर चली। यानी कि कथड़ी पर दरी पर क्या हो रहा है, बहुत कम यहाँ पर दूरी तय हो रही है। तो इस पर किसका प्रभाव पड़ रहा है, इस पर प्रभाव पड़ रहा है सतह का प्रभाव पड़ रहा है। सतह जो है कार, कार को, कार की स्पीड को कम ज़्यादा कर दे रही है, है ना, होता है ना सतह के कारण। जैसे कि आप देखिए कच्चे रास्ते से आप जाओ तो आप कम दूरी तय कर पाओगे, यदि आप प्लेन रोड से जाओ तो आप अधिक दूरी तय कर पाओगे। तो यहाँ पर किसका प्रभाव होता है, सतह का प्रभाव होता है। तो उसका नंबर है ना, तो उसका नंबर चार ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, सतह का प्रकार जिस पर खिलौना कार चली। इसका देखिए जो ग्यारहवां क्वेश्चन है, ग्यारहवां क्वेश्चन हमें यहाँ पर दिया है, ग्यारहवां क्वेश्चन हमें यहाँ पर दिया है, रामू ने देखा कि जब उस, जब भी उसे सार्वजनिक रूप से बोलने के लिए कहा जाता है तो उसका दिल जो है सामान्य अवस्था से तेज धड़कने लगता है, उसके पेट में दर्द होने लगता है और उसे बहुत पसीना आता है। उसके शरीर में इन परिवर्तनों का क्या कारण है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है मैं आपको कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। इसका फ़िलहाल मुझे थोड़ा कन्फ्यूज़न है, है ना, इसके बाद हम देखते हैं बारहवां क्वेश्चन हमें यहाँ पर दिया है, जब एक चालक में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो चालक में ऊष्मा उत्पन्न हो जाती है। यानी कि जब हम चालक में विद्युत धारा को प्रवाहित करते हैं तो चालक में क्या होती है, गर्मी, ऊष्मा उत्पन्न हो जाती है। इनमें से कौन सा उपकरण है इस प्रभाव के अनुप्रयोग के आधार पर बनाया गया है? नंबर एक इलेक्ट्रिक आयरन, यानी कि जो प्रेस होती है जिससे हम कपड़ों को प्रेस करते हैं, इस्त्री करते हैं वह। नंबर दो इलेक्ट्रिक बेल, नंबर तीन इलेक्ट्रिक फ्यूज। तो देखो बच्चों होता क्या है इलेक्ट्रिक प्रेस, इलेक्ट्रिक प्रेस में होता क्या है, जब धारा हो, जब आप करंट देते हो तो क्या होता है, चालक में क्या होती है, गर्मी उत्पन्न हो जाती है, जिसके कारण जो हमारे कपड़े हैं उससे सिलवटें दूर हो जाती है। तो इसमें तो है ना, इसमें तो विद्युत धारा का उसमें प्रभाव हो रहा है। इलेक्ट्रिक बेल में क्या होता है, करंट के कारण होता है, करंट के कारण क्या होता है, इलेक्ट्रिक बेल घंटी बजाती है, इसमें विद्युत धारा का उसमें प्रभाव उत्पन्न नहीं होता है। और इलेक्ट्रिक फ्यूज में भी देखिए विद्युत धारा का उसमें प्रभाव उत्पन्न होता है। तो उसका आंसर क्या आएगा, केवल एक और तीन जो है, है ना, मतलब कि इलेक्ट्रिक प्रेस और जो फ्यूज है वे धारा के उसमें प्रभाव को दर्शाते हैं। यानी जब चालक में विद्युत धारा प्रवाहित करती है तो चालक में क्या होती है, ऊष्मा उत्पन्न हो जाती है। इस प्रकार ये बारहवें प्रश्न का आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए हम देखते हैं बच्चों तेरहवां क्वेश्चन आपको दिया है, चित्र पर विचार कीजिए और आयनों के प्रवाह की सही दिशा की पहचान कीजिए। तो इसका आंसर भी जो है मैं आपको कमेंट बॉक्स में यहाँ पर पिन कर दूंगा, इसका थोड़ा कन्फ्यूजन हो रहा है मुझे। नंबर चौदह हम देखते हैं, गंगा नदी के प्रदूषण के मुख्य स्रोत है। नंबर एक घरेलू और औद्योगिक अपशिष्ट, नंबर दो ठोस कचरा सीधे नदी में फेंका जाता है, और नंबर तीन कृषि अपवाह। कौन सा विकल्प इन समस्या को सीधा समाधान कर सकता है? देखिए इसका सीधे समाधान हम इस प्रकार से कर सकते हैं, यदि हम कचरा ही ना फेंके तो ये सारा जो प्रदूषण है वह नहीं होगा, है ना। जैसे देखिए औद्योगिक अपशिष्ट यानी कि जो कारखाने हैं उससे जो कचरा निकलता है यदि हम उसे नहीं फेंके तो औद्योगिक अपशिष्ट नहीं होगा, और ठोस जो कचरा है वह नदी में नहीं जाएगा और उसके कारण किसी अपवाह भी नहीं होगा। तो उसका सीधा सोल्यूशन ये है कि हमें कचरा नहीं फेंकना है। तो उसका नंबर जो एक ऑप्शन है, शहरों के अपशिष्ट जल को, सॉरी शहरों के अपशिष्ट जल को रोकना और उसे दूसरी ओर मोड़ना, यानी कि हम शहरों का जो अपशिष्ट जल है उसे यदि, यदि हम उसे पहले ही रोक दें और दूसरी ओर मोड़ दे तो ये, ये सब प्रॉब्लम हमें नहीं आएगी। अब पंद्रह क्वेश्चन हमें दिया है, दिया गया ग्राफ उन्नीस सौ पैंसठ से 2010 के बीच वायुमंडल के उत्सर्जन की मात्रा को दर्शाता है, ये जलवायु को कैसे प्रभावित करेगा? यहाँ पर आप देख सकते हैं जलवायु में क्या हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है निरंतर बढ़ती जा रही है। आप यहाँ पर ग्राफ देख सकते हो जो कार्बन डाइऑक्साइड है वह बढ़ती जा रही है। तो कार्बन डाइऑक्साइड के वृद्धि के कारण हमें वायुमंडल में क्या प्रभाव होता है हमें यह दर्शाना है। तो देखो बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने पर होता क्या है, जो
जो गर्मी होती है, जो गर्म जलवायु है, वह बढ़ जाती है। यानी कि जो पृथ्वी का जो वैश्विक तापमान है उसमें वृद्धि हो जाती है, गर्मी में वृद्धि हो जाती है। तो देखिए कार्बन डाइऑक्साइड वृद्धि से वायुमंडल में अधिक ऊष्मा को रोकेगी, जिसका परिणाम जो है अधिक गर्म जलवायु के रूप में होगा। तो इसका नंबर दूसरा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं सत्रहवां क्वेश्चन दिया है, चार ईंधनों की विशेषताएं दी गई है, पढ़िए और सर्वाधिक दक्ष ईंधन को चुनिए। यानी कि जो सबसे अच्छा ईंधन है उन्हें यहाँ पर चुनना है। तो यहाँ पर आप कॉलम देख सकते हैं, नंबर ए में आपको दिया है जो उपलब्धता सरलता से हो जाती है, ये सस्ता है, कैलोरी मान कितना होता है आठ हज़ार होता है, लेकिन उत्पाद हम इससे कुछ ही बना सकते हैं। एन जो है उससे सरलता से हमें प्राप्त होता है, इस ये इसकी दर यानी कि जो लागत है भी समान होती है, कैलोरी मान इसका होता है पैंतालीस हज़ार और इससे उत्पाद हम बना सकते हैं बहुत सारे। नंबर पी देखिए सरलता से होता है, दर क्या होता है समान होती है, कैलोरी मान कितना होता है पचपन हज़ार होता है और उत्पाद क्या होता है हम बना सकते हैं। क्यों में हम उपलब्धता कभी कभी होती है, दर जो है अधिक महँगा होता है और कैलोरी मान इसका बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन उत्पाद हम इससे कुछ भी नहीं बना सकते हैं। तो इसमें सबसे अधिक दक्ष ईंधन क्या होगा, पी नंबर को होगा, यानी सबसे सुगम ईंधन ये पी नंबर को होगा, क्योंकि देखिए इसको जो कैलोरी मान है सबसे अधिक है, उपलब्धि हमें आसानी से जा रहा है और दर जो है सामान्य है और उप, है ना उत्पाद भी हम इससे बना सकते हैं। कैलोरी मान अधिक होने के कारण क्या है सबसे अधिक दक्ष ईंधन होगा, क्योंकि कैलोरी मान अधिक होने से हमें इसकी कम क्वांटिटी की आवश्यकता होगी। तो इसका आंसर क्या आएगा, नंबर पी यहाँ पर आंसर यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद देखिए बच्चों अगला हम देखते हैं यहाँ पर कि सत्रहवां देखिए यहाँ पर दिया है, है ना, उन्नीस सौ निन्यानवे और 2000 के बीच जनसंख्या में हुए अचानक बदलाव में निम्न में से किस कारक की सबसे अधिक संभावना है। यहाँ पर देखिए आप जनसंख्या में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। जनसंख्या वृद्धि में किस कारण से होती है, देखिए यहाँ पर एक कारक होता है कि वैश्विक तापमान में वृद्धि, यानी कि जलवायु में गर्मी, जलवायु में गर्मी होने के कारण क्या होती है, जनसंख्या में वृद्धि होती है। तो इसका नंबर दूसरा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसका देखते हैं हम अठारहवां क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, रोहन हिमालय पर ट्रैकिंग कर रहा था, जब वह कम ऊंचाई पर नीचे आया तो उसने देखा कि प्लास्टिक की पानी की बोतल जो है वह जिसे वह पानी में ऊंचाई पर पानी पीने के लिए इस्तेमाल कर रहा था अब पिचक गई। यानी कि उसने जो बोतल को है नीचे फेंक दिया था, तो नीचे आने के कारण जो बोतल है वह पिचक गई। और पिचकती किस कारण है बच्चों, बोतल बोतल पिचकती है गर्मी के कारण पिचकती है। गर्मी जब अधिक पड़ती है तो जो, जो बोतल होती है वह पिचक जाती है। तो ये किसके कारण हुआ बच्चों, देखिए ये इसका कारण होता है कि जब तापमान कम होता है, जो तापमान है वह कम ऊंचाई पर अधिक होता है। जब उसने बोतल को नीचे फेंक दिया तो जो तापमान था वह अधिक था, कम था। जैसे जैसे आप ऊंचाई पर बढ़ते हो तो जो, जो तापमान है वह कम होते जाता है, और जैसे जैसे आप नीचे आते हो तो जो तापमान है वह अधिक होते जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा, नंबर एक ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, तापमान कम ऊंचाई पर जो है वह क्या होता है, अधिक होता है।
इसके बाद एक छात्र जो उन्नीसवें क्वेश्चन हमें दिया है, इसका आंसर भी मैं आपको कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा सही आंसर मिलने पर। बीसवें क्वेश्चन हम यहाँ पर देखते हैं, कोमल ठंडे पानी से भरा जार लेती है, तो इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा आपका, सॉरी, इसका ऑप्शन में आप, इसका सही आंसर मैं आपको, है ना, इसका आंसर मैं आपको कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा। उन्नीसवें क्वेश्चन हम यहाँ पर देखते हैं, केनी ने दो परख नली ए और बी ली, उसमें दोनों परख नली को पानी से आधा भरा और उसमें चीनी घोल दी। दोनों में क्या घोल दी उन्होंने? पानी और चीनी घोल दी, और परख नली को उसने वैसा ही रहने दिया और परख नली बी में के मिला दिया, खमीर मिला दिया। जो खमीर होता है कुछ देर बाद क्या होता है, फूल जाता है, ठीक है। उसने दोनों परख नली को सिरे को पर गुब्बारे बांध दिए। तीन दिन बाद क्या होगा, यदि वे चूने का पानी दोनों गुब्बारे के सामने रखे तो क्या होगा? तो देखिए बच्चों क्या होगा, देखिए है ना, देखिए इसका नंबर जो दूसरा ऑप्शन है वह करेक्ट होगा, क्योंकि देखिए जो परख नली में ए में हमने क्या मिलाए थे, परख नली ए में हमने मिलाए थे पानी और चूना हमने इसमें मिलाए थे। देखिए पानी और चीनी हमने इसमें मिलाए थे, तो देखिए जो चीनी होती है वह फूलती नहीं है, तो इसका है ना जो परख नली ए है वह नहीं फूलेगी, लेकिन जो परख नली बी में हमने क्या मिलाए थे, पानी, चूना और खमीर हमने मिलाए थे, जो खमीर होता है वह फूल जाता है, तो ये क्या होगा, पूरी तरह फूल जाएगा। अब चूने का पानी के साथ क्या अभिक्रिया होगी, देखिए बच्चों जो पानी और पानी और जो चीनी है उससे के कारण क्या होगा, तो जो चूने का पानी जो है वह दूधिया रंग का हो जाएगा, लेकिन जो परख नली बी है खमीर है, खमीर जो है चूने का पानी है ना, खमीर पर चूने का प्रभाव, पानी का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, तो इसका नंबर जो दूसरा ऑप्शन है वह यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इस प्रकार से हमने यहाँ पर सॉल्यूशन देख लिया है। जो तीन क्वेश्चन है आपको इसका आंसर जो है मैं कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगर किसी ने वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।